नमस्कार दोस्तों, Investra Guru में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम एक छोटी कंपनी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, जो माइक्रो कैप कंपनी है, देख सकते हैं मात्र पाँच हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है दोस्तों, जो बहुत ही छोटी कंपनी है दोस्तों। और दोस्तों इसका प्राइस भी देखेंगे तो बहुत ही छोटा है दोस्तों, क्योंकि छोटा प्राइस होने के कारण रिटेल इन्वेस्टर और जो मतलब हमें बहुत सारे इन्वेस्टर दिखते हैं और बेसिकली रिटेल इन्वेस्टर को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करता है ये स्टॉक। और अगर आप इस छोटे स्टॉक में कोई भी मतलब इनफैक्ट आपको हंड्रेड के नीचे वाले स्टॉक जो भी अगर आपको पसंद आते हैं तो दोस्तों ये स्टॉक भी आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं दोस्तों। ये भी स्टॉक काफ़ी अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को हम एनालाइज करेंगे कि दोस्तों इनके फाइनेंशियल पैरामीटर्स, बिजनेस देखेंगे और देखेंगे दोस्तों कि आ, मतलब इनका बिजनेस ग्रो हो रहा नहीं हो रहा है दोस्तों, और आप अपने पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को ऐड कर सकते हो या नहीं ऐड कर सकते हो, और आगे फ्यूचर में क्या ये Multibagger Stock बन सकता है दोस्तों, तो ज़रूर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो अगर आपने चैनल को अपने चैनल में पहली बार विज़िट किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट करना है, कर लेना। अगर वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो दोस्तों एक दिन की बात करेंगे, देख सकते हैं दोस्तों मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ दोस्तों, Paradeep Phosphates Ltd के बारे में। दोस्तों देखेंगे एक दिन की अगर मैं बात करूँ तो लगभग 2.44% का नेगेटिव रिटर्न दिखाई दे रहा है। एक महीने में दोस्तों कंपनी ने 18% का रिटर्न दिखाई दे रहा है, जो बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। छः महीने की बात करेंगे दोस्तों तो लगभग 9% का रिटर्न, एक साल की बात करेंगे तो लगभग छप्पन परसेंट का बहुत ही अच्छा रिटर्न दिखाई दे रहा है। और अगर मैं एक साल पाँच सालों की बात करूँगा दोस्तों तो सिर्फ इकतालीस परसेंट के ही रिटर्न दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। जैसा कि ये स्टॉक अभी रिसेंट ही आया है दोस्तों, अगर मैं बात करूँ तो देख सकते हैं कि दो हज़ार बाईस मई में मतलब कंपनी को एक साल होते होते हैं लिस्ट होके, और दोस्तों एक साल में बयालीस परसेंट का लगभग इकतालीस परसेंट का रिटर्न दे रहा है दोस्तों इन्वेस्टरों को। तो दोस्तों ये छोटा प्राइस होने के कारण बहुत ही रिटेल इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए रहते हैं। बट दोस्तों बेसिकली सिर्फ इन्वेस्टमेंट ही सब कुछ नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि इसके फंडामेंटल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। अगर आप लॉन्ग रन के लिए, अगर लंबी दूरी के लिए सोचोगे दोस्तों तो आपको फंडामेंटल्स से ही देखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप चार्ट पैटर्न या फिर कोई ऐसी चीज़ें देखते हो तो दोस्तों ये सस्टेनेबल नहीं होती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। और अगर असली पैसा बनाना है दोस्तों तो लॉन्ग टर्म के सिवा कहीं आपको नहीं देखने को मिलेगा दोस्तों। जो बहुत ही लोग कोई इंट्राडे करते हैं, डेली बेसिस पे करते हैं, तो वो दोस्तों बहुत ही कम लोग सक्सेस रहते हैं दोस्तों उस इन सभी चीज़ों में। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग भी करते हो तो दोस्तों उसमें भी मतलब बहुत आपको बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है। दस पंद्रह दिन में आपको एक छोटे रिटर्न तो मिल जाते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपको बहुत ही अच्छे रिटर्न चाहिए तो आपको लॉन्ग टर्म में ही बने रहना पड़ेगा। तो दोस्तों अब मैं बात करूँ तो दोस्तों स्टॉक के सपोर्ट और रेसिस्टेंस की दोस्तों, तो देख सकते हैं कि स्टॉक अपने हाई की तरफ आ गया है। लास्ट देखेंगे हम इसके हाई की बात करेंगे तो लगभग दोस्तों पैंसठ के ऊपर का हाई था, जो अभी करीबन ये साठ का तोड़ रहा है और लगभग पैंसठ के आसपास ये आ सकता है। और पैंसठ से फिर अगर ये तोड़ता है दोस्तों तो बहुत ही जल्द हमें ये सौ को भी टच करते हुए दिख सकता है दोस्तों। तो दोस्तों स्टॉक बहुत ही बढ़िया। अब इसके फाइनेंशियल पैरामीटर्स भी जानते हैं। तो दोस्तों फाइनेंशियल पैरामीटर्स के बारे में पर जानने से पहले हम इसके बिज़नेस के बारे में जानते हैं दोस्तों, क्योंकि हर एक कंपनी, किसी भी कंपनी के लिए बिज़नेस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जो दर्शाता है कि कंपनी का बिज़नेस क्या है और बिज़नेस काम क्या करती है, जो फ्यूचर के लिए सस्टेनेबल है नहीं है, कि क्या चीज़ें हो सकती है। तो दोस्तों बिज़नेस के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं हम इनके वेबसाइट पे आ चुके हैं। दोस्तों देख सकते हैं healthier soil and healthier people forty basically इनका जो सॉइल में, सॉइल जो मिट्टी में फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं हम फार्मर्स वगैरह के जो यूज़ करते हैं अपने अनाज के लिए हो सकता है, फिर अगर फल फ्रूट या ये सब कोई भी चीज़ें अगर करते हैं वो, तो उसमें जो फर्टिलाइज़र होते हैं जो मतलब कीड़े मकोड़े ना लगे या फिर कह सकते हैं कि वो जो पल्स होते हैं, बीज होते हैं, वो वो चीज़ें भी, तो ये सब चीज़ों का बिज़नेस है दोस्तों। बेसिकली फार्मर्स पे डिपेंडेंट ये बिज़नेस है। तो दोस्तों कंपनी का एम भी है, बहुत अच्छा एम है कि while we are all dream of world where no one has to go the bed hungry, कोई भी मतलब भूखे नहीं सोना चाहिए दोस्तों। That can be achieve only when our soil is adequate nutrition and we adopt the sustainable pharmacy farming practice. देख सकते हैं कि the empower and farmer agriculture community community at a large with input and that increase their production and earning capacity. तो ये इनका एम भी है कि हम फार्मर्स के प्रोडक्शन को बढ़ाना और उनके अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाना हमारा लक्ष्य है। जैसा कि देख सकते हैं कंपनी बहुत ही पुरानी है, उन्नीस सौ इक्यासी से इनकॉर्पोरेटेड हुई है। तो अभी देख सकते हैं दोस्तों कि अब इनके फाइनेंशियल पैरामीटर्स पे जाते हैं। देख सकते हैं कि कंपनी अभी पंद्रह स्टेट को सर्व करती है और इसके जो रिटेलर की बात करें, रीजन मार्केट ऑफिस की बात करें तो इनके ट्वेंटी वन ऑफिसेस हैं। और अगर डीलर्स की बात करूँ मैं दोस्तों तो लगभग पैंसठ सौ डीलर्स हैं। और रिटेलर्स जो रिटेलर्स होते हैं दोस्तों, रिटेलर्स में इनका जो मटेरियल या प्रोडक्ट बिकता है वो लगभग पैंसठ हज़ार रिटेलर को इन्होंने कवर कर लिया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा नंबर है दोस्तों, बहुत ही अच्छा अचीवमेंट है। अब दोस्तों बात करेंगे तो इनके पैरामीटर्स की, फाइनेंशियल पैरामीटर्स की। तो दोस्तों हम इनके फाइनेंशियल पैरामीटर्स पे आ गए तो दोस्तों देखते हैं अभी कंपनी का सेल्स क्या है। तो दोस्तों देख सकते हैं 2017 में 3620 करोड़ का सेल्स होता था। फिर उसके बाद हमें कंटिन्यूसली बढ़ते हुए ही दिख रहा है दोस्तों, सैंतीस इक्यानवे, तिरालीस, इकतालीस, यहाँ पर थोड़ी सी डाउन दिखाई दे रही है क्योंकि कोरोना के टाइम ये इफेक्ट दिखाई दे रहा है 2019 और 20 का। देखेंगे जो भी मात्र मतलब एक से दो दो सौ करोड़ का डिफरेंसेस है दोस्तों, तिरालीस करोड़ और बयालीस करोड़, एक सौ का ही डिफरेंस है दोस्तों। अब देखेंगे दोस्तों 2021 में उसके बाद जब कोरोना जाता है वो हमें दिखाई दिया तो देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो होते हुए दिखाई दिया, इकतालीस से डायरेक्ट इक्यावन, इक्यावन से डायरेक्ट अठहत्तर और अब देखेंगे दोस्तों अठहत्तर से डायरेक्ट तेरह, देख सकते हैं कि तेरह हज़ार करोड़ का सेल्स हो चुका है दोस्तों, तेरह हज़ार तीन सौ इकतालीस करोड़ का। यहाँ पर देखेंगे हमें हंड्रेड परसेंट की ग्रोथ दिखाई दे रही है लगभग। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कंपनी के लिए कि बहुत ही अच्छी तरह से इनके सेल्स ग्रो हो रहे हैं। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की भी बात करूँ तो दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी हमें काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है दोस्तों। मात्र 549 हुआ करता था 2020 में, फिर 21 में देखेंगे 684 और फिर अभी करंट में देखेंगे तो लगभग 801 का हमें प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, जो बहुत ही बढ़िया तरह से ग्रो हो रहा है दोस्तों। अब बात करेंगे दोस्तों नेट प्रॉफिट की, तो देख सकते हैं नेट प्रॉफिट की बात करो तो दोस्तों कंपनी के स्टार्टिंग पीरियड में हमें 87 करोड़ का नेट प्रॉफिट दिखता था, फिर एक सौ इक्यावन हुआ, फिर 159 हुआ, फिर उसके बाद देखेंगे दोस्तों तो 194, 223, 398, फिर 304। फिर यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो हमें बहुत ही अच्छी तरह से नेट प्रॉफिट ग्रो होते हुए दिखाई दिया। लेकिन दोस्तों लास्ट ईयर के कंपेयर में अगर हम मैं बात करूँ दोस्तों तो प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा घटते हुए दिखाई दिया है दोस्तों, जो कि इस ईयर में दोस्तों दिखाई दे रहा है। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि दोस्तों हमें हंड्रेड परसेंट की ग्रोथ लगभग दिखाई दी है। दो सौ तेईस से प्रॉफिट डायरेक्ट तीन सौ अंठानवे हुआ, मतलब चार सौ हुआ। तो दोस्तों डबल की ग्रोथ दिखाई दे रही है, क्योंकि अगर ये डबल की ग्रोथ है दोस्तों तो नेक्स्ट ईयर ऑब्वियसली सी बात है कि फिर से डबल नहीं देगा या फिर फिर से वो ग्रोथ नहीं रहती है। तो जो मतलब हम एवरेज ग्रोथ रहती है मोस्टली, उससे ज़्यादा ही ग्रोथ हमें दिखाई दी है दोस्तों इस ईयर। दोस्तों कंपनी बहुत ही छोटी है और बहुत ही अच्छा आ, मतलब कह सकते हैं मेंटेन करके रखी है और बिज़नेस को, सेल्स को बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर रही है दोस्तों। और कोई भी पैरामीटर्स हमें अभी तक के इतने ख़राब नहीं लिखे, क्योंकि हम अगर मार्केट में देखेंगे दोस्तों तो हमें छोटे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा मतलब आ, हमें प्रॉफिट में इशू दिखता है, बिजनेस में इशू दिखता है, सेल्स में इशू दिखता है, सेल्स बढ़ते नहीं है, वो सेम ही लास्ट सिक्स ईयर के पूरे सेवन ईयर के पूरे ऐसे ही सेल्स उतने के उतने ही रहते हैं, तो वो क्रॉस भी नहीं कर पाते यहाँ तक के, नेट प्रॉफिट भी खास नहीं हो पाते। तो दोस्तों बट ये को कंपनी नेट प्रॉफिट भी दे रही है, तो ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों। अब बात करूँगा कर्ज की, तो देख सकते हैं कि कंपनी का कर्ज कितना है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें कर्ज थोड़ा सा बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं बारह इक्यावन, बारह सौ इक्यावन था, उनतीस सौ चौपन हुआ, फिर उसके बाद छियालीस सौ हुआ। रिजर्व्स भी बढ़ रहे हैं दोस्तों, रिजर्व्स भी हमें दिखाई दे रहा है, बट उतनी तेज़ी से नहीं दिखाई दे रहा है। और कंपेयर टू बोरिंग्स रिजर्व्स के तो बोरिंग्स ज़्यादा ही है दोस्तों। तो ये कंपनी का थोड़ा सा एक पॉइंट, थोड़ा गलत पॉइंट, मतलब बिजनेस के रिलेटेड से अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा सा इस इसमें हमें एक इम्प्रूवमेंट फ्यूचर में देखने को मिलता है, तो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। तो देखेंगे दोस्तों छियालीस सौ करोड़ का आ, इनके ऊपर कर्ज है, जो कि एक सही बात नहीं है, लेकिन अगर फ्यूचर में अगर ये सब चीज़ें अच्छी होती है तो दोस्तों ज़रूर हमें इसका बेनिफिट भी देखने को मिलेगा दोस्तों। अब प्रमोटर्स की बात करूँ तो लगभग छप्पन परसेंट की प्रमोटर्स होल्डिंग्स है दोस्तों। और एफ आई की बात करेंगे दोस्तों लगभग पाँच परसेंट, डी आई की बात करेंगे लगभग बाईस परसेंट हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। और पब्लिक की बात करेंगे तो लगभग हमें सत्रह परसेंट दिखाई दे रहा है, जो कि दोस्तों देख सकते हैं कि डी आई एस जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन है दोस्तों, उन्होंने भर भर के माल खरीदा हुआ है इस स्टॉक में दोस्तों। तो उन्हें इस स्टॉक में इनके पैरामीटर्स, इसके फाइनेंशियल में विश्वास है, उन्हें ट्रस्ट है, तो दोस्तों इस कारण उन्होंने भी भर भर के माल डी आई एस ने उठाया है, जो एक अच्छी बात है कि हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इस स्टॉक पे भरोसा रखते हैं फ्यूचर के लिए। तो दोस्तों वीडियो में आपको इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। और स्टॉक बहुत ही छोटा है दोस्तों, तो ग्रो होगा तो बहुत ही अच्छे हमको रिटर्न देखने को मिल सकते हैं इस स्टॉक में दोस्तों। और एक छोटे प्राइस पे है दोस्तों, जैसा कि हमें छोटे प्राइस पे रहने के कारण वॉल्यूम ज़्यादा मिलता है, जिसके कारण स्टॉक भागता भी बहुत ज़्यादा है दोस्तों। तो दोस्तों इस स्टॉक में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.